शुप्रभात और हम लोग बात करने जा रहें यहां पर असिस्टेंट प्रोफेसेंस संबंदीत कुछ आपकी जो क्यूरीज है उनको हम लोग दूर करने का प्रयास तो अगर हम लोग देखें यहां पर तो जो जी डी सी की वैकेंसी को लेकर आप लोगों के कुछ डाउट मैं अंतर हम और बात करेंगे आज जो कुछ ग्याष्टम पर ज़रूरी बात करना है कि एस सरे क्या है तो एस सर 21 से 11000 चालीक है की से चालीक वर्तक जोन निमा उनसार छूट मिलेगी मैं यह बात कर रहा हूं उनके लिए 21 से 40 एज है बाकि जिनको जिस आप से reservation में छूट मिलती हो उनको छूट मिलेगी qualification क्या चाहिए net obliq slet obliq PhD इन में से कुछ भी हो आप फाम भर पाएंगे net हो slet हो या PhD हो एज आपकी 21 से 40 वर्ज के भीतर होनी चाहिए 21 से 40 हो आपने PG किया हो उसी विशे से आपका net, slet, obliq, PhD slet हाला कि भी बहुत दिन से बंद है तो अगर पहले का किया हुआ तो मानने है net हो, slet हो, PhD हो या जियारप हो जियारप है तो फिर net हो ही वो या जियारप कुछ लोग confused हो जाएंगे तो भी आप मानने रहेंगे तो यह तो हो गया और अभी तक जो pattern है अभी तक pattern ने क्या होता है कि जो maths वाला छोड़ के बाकी में क्या होता है कि 90 questions आपके subject के आ जाते हैं और 30 आपके GS के आ जाते हैं है ना, यही तो होता है अभी तक अभी क्या बदला होगा इस बार बात की बात यह सबका है सिर्फ मैत के लिए 70 और 30 है जो mathematics के student है उनके subject में 70 आते हैं बाकी 30 तो अभी अन subject के हिसाब से आपका 90 और 30 का ratio है रही बात इस बार सीटे कितनी आ रही है हलाकि अभी तक जो बिग्यापन मैंने उस दिन भी आप से कहा था कि 400 प्लस का भेजा गया है अगर पूरे 756 पत खाली है उनमें से अगर 700 भी आ जाते हैं उम्मीद है कि 700 का बिग्यापन आपको देखने को मिलेगा तो जो subject wise list बन रही है एक दू दिन में मैं पूरे subject सामिल नहीं है कौन कौन सामिल होंगे उन सबको और लगबग यह बता दूगा कि कहां कहां सीटे खाली हो रही है इसकी जानकारी आपको दी जाएगी जैसे अब मैं अपने कॉलेज की बात करूं तो मेरे कॉलेज में जैसे फरुकावाद है तो यहां पर अगर हम देखें तो commerce के दो पत खाली है commerce के हो गए उसके आद बोटनी का संस्क्रत का ऐसे हर कालेज में पत खाली है वह एक दो दिन में मैं पूरी उसकी लिस्ट को भी अपडेट कर दूँगा अभी आज की में मोटो यह था बताने का कि जो एज को लेकर कॉल NCRT तो कुछ लोगों ने कहा था GS के लिए क्या NCRT GS के लिए आपको NCRT नहीं पढ़नी है NCRT आपको अपने सब्जेक्ट के लिए पढ़नी है इतना तो समझदार होना चाहिए बैए प्रोवेसर बनने जा रहे हैं आप जैसे history वाले हैं तो 9,10,11,12 के NCRT पढ़ने अगर चीजों के लिए भी NCRT आप प्रफर कर सकते हैं लेकिन GS के लिए NCRT पढ़ने के आप सकता आपको नहीं है आप हिंदी है तो भी NCRT देख सकते हैं अभी एकलब मॉडल लोगा दिख लिए या उससे तो आपको एक एक्स्रा मिल जाएगा यह कहते हैं कि एक्स्रा माइलेज फिर एक गिंजिवर्फी वाले जो हमारे under Ruby लोगों से कि आप लिए स्ट्रीव कैसे फोकस करें उस्ट्री वाले जो प्रोफफरस्व बढ़ने जारेएं उन्हेकि क्या-क्या करना है उन सबक्रेंně अलब अलग सब्जेक्ट करें कि अपने प्रोफषर से भी कि कौन कौन से विश्यक को क्या-क्या उनको फालो करना है अब रही बाद जीएस के लिए तो जीएस एक अहम भूमका निवाता है तीश नंबर की जीएस होती है मैंने कल भी कहा था कि इसमें नंबर बारा से लेकर तीश तक उड़ जाते हैं तो इस वैरेशन को कम करने के लिए आप अपने इस तरह से मेहनत तो करी रहें बर्मास करीज देखिए कमटी जल्द ही मैं एक दो चार दिन में एक जीडी सी के हवा है मेरा कि आप 25 प्लस सही करने के स्थिती में होंगे इस मैस को हम लोग जल्द ही ब्रमास्त मैस के नापसे शुरू करने जा रहे हैं आज के लिए इतना ही जल्द ही आपकी भरते आने वाली चैनल को लाइक सब्क्राइब से रिक्रत करें जैहिन जैभार धन्यवाद